आज की मीटिंग में रेखा दीदी आई नहीं, क्या उन्होंने आपको किश्त दी है?
नहीं सर।
पूजा दीदी, आप मीटिंग में तो आई हो, लेकिन आपके पास किश्त के पैसे नहीं हैं। सुनीता दीदी, आप इस ग्रुप की लीडर हो, दो मेंबर की किश्त आज आई नहीं, क्या बाकी मेंबर्स jlg की पद्धति के अनुसार उनकी किश्त भरेंगे?
हम क्यों भरें?
नहीं, हम नहीं भरेंगे। हमारे पास पैसे नहीं है।
इसका हर महीने का नाटक है।
मैंने कल मीटिंग में आने के मीटिंग में आने के लिए।
मैंने बोला था इसको ग्रुप में मत।
बॉस, दो मेंबर्स ने किश्त नहीं भरी। आज इधर पूरा दिन बैठकर कोई फायदा नहीं, क्योंकि कोई भी पैसे भरने के लिए तैयार नहीं है।
मुझे कुछ नहीं मालूम, तुम्हें किश्त लेकर ही आना है।
समय शाम आठ बजे।
नमस्ते सर।
दीदी, आप मीटिंग में नहीं आई और किश्त भी लीडर के हाथ नहीं भिजवाई। मुझे किश्त का पैसा अभी चाहिए। इस वक्त कौन आया है? ये कोई समय है आने का? तुम दो दिन बाद आना।
देखो, आपने पैसे नहीं दिए।
ये कोई समय है आने का?
आपके यहाँ हर महीने बार बार कलेक्शन के लिए आना पड़ता है। बॉस, मैं गया था वसूली के लिए, पर दीदी के पति भी थे, खाली फोकट झगड़ा हो गया।
मेरे ऊपर बहुत प्रेशर है, मैनेजमेंट को ओडी बिल्कुल पसंद नहीं। मुझे कैसे भी करके किश्त चाहिए। कल तुम पूरे ब्रांच स्टाफ को लेकर जाओ और किश्त लिए बिना मत आना।
अगले दिन।
नमस्ते सर।
दीदी, आप मीटिंग में आई नहीं और किश्त भी लीडर के हाथ नहीं भेजी। हमें किश्त का पैसा अभी चाहिए।
हर महीने आपके घर आना पड़ता है।
हमें किश्त का पैसा अभी चाहिए।
लोन क्यों लिया? चल रहा है, किस्त भर नहीं सकते तो लोन क्यों लिया?
किश्त न भरने के अनेक कारण हो सकते हैं, जैसे बहकावे में आकर किसी और के लिए कर्ज लेना, गैर व्यवसायिक गतिविधियों के लिए कर्ज का उपयोग करना, व्यवसाय में मंदी, तो कभी प्रकृति का विक्रोप जैसे बाढ़, सूखा या साइक्लोन। सीन एक और दो में कर्ज न भरने की वजह जाने बगैर बॉस को ro को किसी भी तरह किश्त लाने का निर्देश देने की आवश्यकता नहीं थी और ro को सूर्यास्त के बाद दीदी के घर जाने की तो बिल्कुल जरूरत नहीं थी। सीन तीन में क्या कंपनी के चार कर्मचारियों को मिलकर दीदी पर दबाव डालने की जरूरत थी? बिल्कुल नहीं। ऊंची आवाज में बात करना, दबाव डालना, गलत समय पर मेंबर के घर जाना, ये सब हमारे नियमों के खिलाफ हैं। ऐसी परिस्थिति हमें अक्सर देखने मिलती है, पर हमें इस परिस्थिति को समझदारी से, शांतिपूर्वक तरीके से संभालना है। आपने ये कहावत तो सुनी होगी, जैसी करनी वैसी भरनी। हम जैसा करेंगे उसका अंजाम भी वैसा ही होगा। सही काम का अंजाम सही ही मिलेगा। सही तरीके अपनाएं, जागरूक बनिए, सावधान।